तमाम DElEd students और DElEd के प्रशिक्षणार्थी, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel MSA classes पर। तो DElEd final exam 2022 को लेकर एक और नया स्पेशल वीडियो, जिसमें पेपर 6 इंग्लिश पेपर में आपको कौन कौन सा टॉपिक्स और क्वेश्चन को तैयारी करके जाना है, इसके बारे में आपको सजेस्टेड क्वेश्चन बताएंगे। और अगर आप इन क्वेश्चन और टॉपिक्स की मदद से तैयारी करते हैं तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग एक बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। साथ ही आप लोग के एग्जाम में ये सब क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। तो अगर आप अपने से तैयारी कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन साथ में आप इन टॉपिक्स, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और क्वेश्चन सजेशन जो हम देने जा रहे हैं, आप लोग अपनी तैयारी में शामिल जरूर करके जाना है, ठीक है। तो final exam 2022 Jharkhand primary teachers training session 2019-21 और उससे पूर्व के स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और टॉपिक्स इंग्लिश पेपर से, जिसमें टोटल आपको एग्जाम में 3 घंटे का समय मिलेगा और 60 मार्क यहाँ पे फुल मार्क्स दिया जाएगा। लेकिन उससे पहले आप लोग को क्वेश्चन का पैटर्न समझ लेना जरूरी है, ठीक है। तो अपने वर्ड में तो लिखना ही है। क्वेश्चन का पैटर्न क्या रहेगा, देखिए क्वेश्चन इंग्लिश में आपको 2 सेक्शन में बटा रहेगा, एक आपका सेक्शन ए, दूसरा आपका रहेगा सेक्शन बी। सेक्शन ए में आपको होगा क्या, इसमें आपको टोटल 4 क्वेश्चन दिया रहता है, ठीक है। मैक्सिमम देखा गया है कि 4 क्वेश्चन दिया रहता है, या फिर और या अथवा करके, और उन चारों में से आपको कोई 2 क्वेश्चन कंपलसरी लिखना होगा। ये आपको मतलब जो है क्वेश्चन पैटर्न होता है। और एक होगा आपका सेक्शन बी, ठीक है, वो भी आपको दिखा देते हैं। एक होगा आपका सेक्शन ए और एक होगा आपका सेक्शन बी। तो सेक्शन ए में आपको टोटल 4 क्वेश्चन पूछेगा, उनमें से आपको कोई भी 2 सवाल का आंसर लिखना पड़ेगा। तो चलिए सेक्शन ए से जो 4 सवाल रहेंगे इनको लेकर हम सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को 8 क्वेश्चन सजेशन के तौर पर बताएंगे। तो इन अगर 8 क्वेश्चन को आप मदद से तैयारी करते हैं तो आपके लिए बेहतर तैयारी हो सकता है, साथ ही आपका बेस्ट स्कोर भी हो सकता है। तो आप अपनी तैयारी में इन क्वेश्चन को शामिल जरूर कीजिएगा। तो देख लेते हैं सेक्शन ए से कौन कौन सा क्वेश्चन आने की उम्मीद है। Question number 1, write a short note on its structural approaches of teaching English. और सेकेंड क्वेश्चन है, what in your opinion should be the special aim of teaching English in India. तो टीचिंग इंग्लिश से रिलेटेड ये 2 क्वेश्चन आप लोग जरूर कवर करके जाइएगा। मुझे उम्मीद है इस बार आने का संभावना बहुत ज़्यादा है ये दोनों क्वेश्चन, ठीक है। तो दोनों ही VVI है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगला 2 क्वेश्चन के बारे में बात करें तो देखिए, एक है आपका what is audio visual aids, discuss the types of audio visual aids and details explain. तो ऑडियो विजुअल एड्स से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है, इसका टाइप्स भी और इसका डिटेल्स एक्सप्लेन करने के लिए भी आएगा। तो ये 3 नंबर क्वेश्चन भी जरूर करके जाइएगा। अगला क्वेश्चन की बात की जाए तो अगला क्वेश्चन है 4 नंबर में, मेरी तरफ से सजेस्ट किया जाएगा, वो है what are the general principles of teaching English. तो टीचिंग इंग्लिश का जनरल प्रिंसिपल क्या है, आप लोग इसको जरूर करके जाएंगे। तो क्वेश्चन नंबर 5 मेरी तरफ से सजेशन रहेंगे, क्वेश्चन नंबर 5 में आपको बता दें, what are the skills of language, how will you develop the skills of speaking English in your students. तो ये क्वेश्चन आप लोग जरूर करके जाना है। अगला क्वेश्चन सजेस्टेड मेरी तरफ से 6 number question, what are the different methods of teaching reading to the beginners. यानी आप बिगिनर्स बच्चों को जो टीचिंग रीडिंग कराएंगे तो इसका डिफरेंट मेथड क्या क्या है, इसके बारे में आपको करके जाना है तैयारी, प्रिपरेशन, ठीक है। मेरी तरफ से क्वेश्चन नंबर 7 जो आप लोगों के लिए रहेगा सजेस्टेड, वो रहेगा what is the purpose of using teaching aid in the teaching of English. What is the purpose of using teaching aids in the teaching of English. यानी टीचिंग इंग्लिश टीचिंग में आपका टीचिंग एड जो है आप कौन सा मतलब किस उद्देश्य से करना चाहेंगे, तो इसका आंसर आप लोग जरूर कवर करके जाइएगा। तो ये टोटल 4 क्वेश्चन जो आने वाला है सेक्शन ए से, उनमें 2 क्वेश्चन लिखना पड़ेगा आपको। तो उन चारों के लिए आपको हम टोटल 8 क्वेश्चन ही बताएंगे। तो 7 क्वेश्चन यहाँ बता दिया है। अब बात करेंगे 8 नंबर क्वेश्चन। देखिए 8 नंबर क्वेश्चन को बताने से पहले आप लोग बता दें, ये बहुत ज़्यादा आपके लिए इम्पोर्टेंट है। इसमें करना क्या है आपको, मेथड कोई भी आपको हम यहाँ पे मेथड बताएंगे, ये सब मेथड आप लोग तैयार करके जाना है, ठीक है। होता क्या है कि जैसे मान लीजिए यहाँ पे मेथड ऑफ टीचिंग इंग्लिश लिखा हुआ है, तो the grammar and translation method, इससे रिलेटेड आपको डिटेल्स में लिखने के लिए आएगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए the grammar and translation method से मतलब वह आप क्या जानते हैं, ये सबसे इंग्लिश में आएगा आपका। तो ग्रामर एंड ट्रांसलेशन मेथड का डिटेल्स एक्सप्लेन करना है। साथ ही उसके बाद एक और मेरी तरफ से जो मेथड रहेगा वो रहेगा आपका स्ट्रक्चरल मेथड, ठीक है। और इसके बाद एक और मेथड रहेगा वो है कम्युनिकेटिव मेथड। और उसके बाद फोर्थ मेथड है आपका डायरेक्ट मेथड। तो देखिए यहाँ पे डायरेक्ट मेथड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, VVI मतलब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। लेकिन यहाँ पे हो क्या रहा है कि ये 2 बार लगातार क्वेश्चन आ चुका है 2018 से लेकर 2020 के बीच। तो मुझे लग रहा है कि ये क्वेश्चन नहीं आने की उम्मीद है, लेकिन फिर भी आप लोग डायरेक्ट मेथड को करके जाएंगे। ज़्यादा उतना को मतलब आप लोग यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, इसका मेरिट्स एंड डीमेरिट्स लिखने के लिए आता है। और लास्ट मेथड मेरे लिए मेरी तरफ से है वो है सिचुएशनल मेथड, ठीक है। और एक आप लोग तैयारी करके जाइएगा एक्स्ट्रा हम आपको बता रहे हैं, वो है बायलिंगुअल के बारे में, ठीक है। बायलिंगुअल इंग्लिश के बारे में जो लैंग्वेज इस पर मतलब बायलिंगुअल जो मेथड है उसके बारे में आप लोग जरूर करके जाएंगे। लेकिन यहाँ पे इंपॉर्टेंट हम 5 ही मेथड आपको देने जा रहे हैं, आप लोग एक बार और देख लीजिए। मेथड ऑफ टीचिंग इंग्लिश का the grammar and translation method, the structural method, that the communicative method, यहाँ पे दैट हो गया, दैट नहीं दैट होगा, डायरेक्ट मेथड और सिचुएशनल मेथड। तो इन पांचों मेथड का आप लोग जरूर करके जाना है, ये मेरी तरफ से सजेस्टेड है। बाकी आप लोग अपने तरीके से तैयारी कर सकते हैं, लेकिन इन क्वेश्चन को आप लोग जरूर शामिल कीजिएगा, ठीक है। और एक ख़ास बात कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि और भी आप लोगों के लिए आप जो है सॉल्यूशन वीडियो आने वाला है, यानी आंसर क्वेश्चन जो आप लोग अभी बता रहे हैं ना, इनका आंसर भी अब आने वाला है। तो ये एक आपका 1-2 दिन के अंदर आंसर वीडियो आएगा। साथ ही चाहे मैथ हो, साइंस का पेपर हो, इसके लिए भी आप लोगों को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया गया है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लोग जरूर देख लीजिएगा। अब बात करेंगे सेक्शन बी से। देखिए सेक्शन बी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सेक्शन बी से आपको टोटल 3 क्वेश्चन का आंसर लिखना है और इसमें क्या क्या करना है आपको, बस हम जो आपको बताने जा रहे हैं बस इतना कीजिए, आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। ठीक है, तो इस तरह से प्रिपरेशन कीजिए। सेक्शन बी से टोटल 3 क्वेश्चन, सेक्शन ए से आपको 2 क्वेश्चन है और सेक्शन बी से आपका 3 क्वेश्चन। तो इस तरह से अगर बेस्ट स्कोर पाना चाहते हैं तो इस तरह से आपको तैयारी करना होगा। तो टोटल 3 क्वेश्चन का आंसर लिखने के लिए आपको क्या क्या पढ़ना पड़ेगा सेक्शन बी से, तो चलिए आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले आप लोग बता दें कि सेक्शन बी में जो आपका क्वेश्चन आएगा एक ग्रामर लेवल का क्वेश्चन होता है, ठीक है, इतना याद रखिएगा। पहला, आप लोग कोई भी एक लेटर एप्लीकेशन लिख, कोई भी एक लेटर एप्लीकेशन या फिर एक लेटर, ठीक है, ये आप लोग प्रैक्टिस करके जाइएगा। और मुझे उम्मीद है कि आप में से सभी जो है ये जानते होंगे लेटर लिखना, ठीक। तो इंग्लिश में एक लेटर लिखकर जरूर जाइएगा, चाहे फॉर्मल हो इनफॉर्मल हो, यानी एप्लीकेशन हो या फिर कोई फ्रेंड वगैरह को, या घर में आप कुछ बाहर हॉस्टल में है, मम्मी पापा को पैसा के लिए किसी भी कारण में, तो यहाँ पे आपका एप्लीकेशन या फिर कोई भी लेटर आ सकता है। दूसरा आपका है यहाँ पे एसे या पैराग्राफ, कोई भी आपको एक टॉपिक्स दे देगा, ये बहुत ज़्यादा इस बार इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसको आप लोग very very important, very VVI लगा लीजिए मेरी तरफ से, ये दोनों आप लोग तैयारी करके जाना है, लेकिन ये आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। एसे और पैराग्राफ में क्या है, जैसे मान लीजिए आपका दे दिया कि डिसिप्लिन, ठीक है, तो डिसिप्लिन से आपको करना क्या है, उसके बारे में एस पैराग्राफ लिखना है, यानी एसे लिखना है, ठीक है। जैसे निबंध लिखा जाता है छोटे, मतलब 6 to 8 में बच्चों को सिखाया जाता है एसे लिखना, तो इसी तरह से आपको लिखना है, ठीक है। या फिर हो सकता है कि बेनिफिट्स ऑफ स्पोर्ट्स, खेलकूद के क्या लाभ है, उसका आपका ऐसे लिखने के लिए। अगला आप पॉइंट बात करेंगे वो है ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश। ये एकदम आपके लिए कंपलसरी है, इसको आप लोगों को प्रिपरेशन करके जाना ही है, क्योंकि मैक्सिमम अगर पिछले 10 साल का क्वेश्चन उठा लीजिएगा ना, तो 9 बार आपका ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश आया है, यानी हिंदी में दिया रहता है और इंग्लिश में आपको बनाना पड़ता है, ठीक है। हो सकता है कि इस बार जो है आपका इंग्लिश टू हिंदी दे दे, लेकिन ऐसा नहीं है, ज़्यादातर आपका हिंदी टू इंग्लिश, यानी हिंदी रहेगा इंग्लिश बनाने के लिए आता है, ठीक है। तो चलिए ये रहेगा। अगला आपके लिए रहेगा प्रीपोजिशन, यानी फिल इन the blanks रहेंगे और उसमें आपको प्रीपोजिशन जो है भरना पड़ेगा। उसके बाद होगा डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच, आपको थोड़ा सा इस पर नॉलेज बना लेना है, आप मुझे उम्मीद है आप लोग जानते भी होंगे ये सब, ठीक है। तो इसमें ज़्यादा घबराने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा। तो प्रीपोजिशन में खाली रहेगा और डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच में आपको लिखने के लिए आएगा, यानी अगर डायरेक्ट स्पीच रहेगा उसको इनडायरेक्ट स्पीच में बदलने के लिए आएगा। अगला मेरी तरफ से है वो है मेक सेंटेंस फ्रॉम वर्ड्स, मतलब आपको कोई 10 वर्ड दे देगा या 8 वर्ड दे देगा। जैसे मान लीजिए कि मान लीजिए कि बॉल, ठीक है, बॉल से कोई आपको सेंटेंस बनाना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए डिग्री ऑफ कंपैरिजन, ये भी आप लोग जरूर कवर करके जाइएगा, ठीक है। तो डिग्री ऑफ कंपैरिजन में आपका आ जाता है सुपरलेटिव बनाने या कुछ भी, जैसे गुड, बेटर, बेस्ट, इस तरह से आपको बनाना पड़ेगा। दिखा रहेगा गुड और आपको इसका बनाना पड़ेगा, तो आपको ये बनाना है बेटर, बेस्ट, इस तरह से आता है। अगला देखिए ग्रामर में आपका क्या आ सकता है, fill in the blanks with suitable articles, ये ऑन the आपको यूज करने के लिए आ सकता है, यानी उसमें फिल करने के लिए आ सकता है। 9 नंबर में आपका रहेगा, मेरी तरफ से प्रैक्टिस रहेगा आपके लिए, give past tense of verbs, यानी यहाँ पे आपको वर्ब दिया जाएगा कोई भी और उसका 3 पास्ट फॉर्म लिखने के लिए आ सकता है, तो इसको भी आप लोग तैयारी करके जाइएगा, ठीक है। तो ये सब आपके जो है नॉर्मल चीज़ है, ये आप तो थोड़ा सा ग्रामर वगैरह जानते होंगे वही काफ़ी है। उसके बाद देखिए एक्टिव पैसिव वॉइस, इसको भी आप लोग जरूर करके जाना है इस बार। तो ये टोटल 10 है जो कि आपके लिए प्रैक्टिस है, इन 10 में से आपको जो है प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन आएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के तौर पर मेरी तरफ से। और लेकिन सबसे ख़ास बात आप लोग को एक चीज़ बताने चाहेंगे कि आप लोग ये सब जितना भी तैयारी करना है कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन special suggestion for section B, यानी सेक्शन बी के क्वेश्चन जो 3 क्वेश्चन आपके लिए आएगा, इसी में आपका नंबर अच्छा खासा भी उठेगा भी। इसके लिए आपको करना क्या होगा, इसके लिए कुछ नहीं करना है सर, सिर्फ एक यह कि सजेशन है आपके लिए, वो है Jharkhand DElEd previous 7 years question. और इसके लिए डिस्क्रिप्शन में जो है हम ऑलरेडी इंग्लिश पेपर के लिए प्रीवियस 7 इयर्स का क्वेश्चन बता दिए हैं, तो जाइए और उन सभी 7 सालों का क्वेश्चन देखिए और उन सभी क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना होगा। अगर आप ये क्वेश्चन 7 सालों का सॉल्व कर लेते हैं तो मुझे उम्मीद है आपको और कोई भी तैयारी और यानी कोई भी और वीडियो या फिर कोई और टॉपिक देखने की ज़रूरत पड़े, ठीक है। तो 7 सालों का आप लोग जरूर प्रीवियस क्वेश्चन देख लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए।